चुनावी नतीजों में भाजपा ने उत्रप्रदेश में 250 से ज्यादा सीटों पर जीत दर्च की और यूपी में फिर से अपनी सरकार बनाने जा रही है इस बीच इन नतीजों के बाद एक वीडियो शेर किया जाने लगा और वीडियो के साथ कहा जाने लगा कि नई सरकार बनने पर बीजेपी के गुंडों ने एक बेकसूर व्यक्ति की जान लेकर जश्न मनाया सपास से जुड़ी अदिती यादव ने ऐसा ही दावा किया उन्होंने बाद में अपना पोस्ट डिलीट कर दिया लेकिन डिलीट करने से पहले तक इसे 36,000 बार देखा जा चुका था इस वीडियो में काफी हिंसा दिख रही है इसलिए हमने इसे बलर कर दिया है कई यूजर्स ने ये वीडियो शेर करते हुए यूपी पुलिस को टैक किया और इस मामले पर संग्यान लेने की बात की लेकिन ये वीडियो यूपी का है ही नहीं ये बिहार में तीन साल पहले हुई घटना का पुराना वीडियो है इंडिया टुडे ने 5 अक्टूबर 2019 को इस घटना के बारे में एक खबर पबलिश की थी खबर में बताया गया है कि ये घटना बिहार के कैमुर जिले के भबुआ नगर में घटी थी वहाँ दिन दहारे गोली मार कर यूवक की हत्या कर दी गई थी गोले लगने के बाद सदर अस्पताल में जुटी भीड सिक्टी गाउ के मादव सिंग की मौद की सूचना से अक्रोशित हो गई और गोली मारने के आरोपिद शाहिद राइन को पीटने लगी भीड ने शाहिद को मारते हुए जैश्री राम का नारा भी लगाया था औल्ट न्यूज ने इस मामले को लेकर भवुआ पुलीस से संपर किया था थाना अध्यक्ष सशी भूशन ने बताया था कि मामले में कोई सांपरदाईक एंगल नहीं है पीडित और आरोपि का आपस में कुछ जमीन का विवाद चल रहा था कैमूर के एसपी दिलनवाज एहमत ने भी घटना के पीछे सांपरदाईक मकसद होने की बात से इंकार कर दिया उन्होंने बताया कि शाहिद को मारने वाले व्यक्ति के खिलाफ शिकायत दर्च की गई थी Alt News इस वीडियो की परताल 2019 में दो बार कर चुका है पहली बार इस घटना को हिंदू-मुस्लिम एंगल देकर शेर किया गया था और दूसरी बार ये वीडियो शेर करते हुए दावा किया गया था कि एक कश्मीरी लड़के को आयसे से जुड़े लोगों ने पीटा और जैश्री राम के नारे लगाए ये दोनों ही दावे हमारी जाच में गलत पाए गए थे